Pregnancy का पूरा दौर विदाउट Bleeding होता है। Pregnancy is a state of amenorrhoea. नौ महीनों के लिए औरत को पीरियड्स नहीं आते, लेकिन अगर pregnancy में अचानक से Bleeding आ जाए तो उसका क्या कारण हो सकता है? कई बार pregnancy में होने वाला Bleeding किसी फिजियोलॉजिक कारण की वजह से भी होता है। एट द सेम टाइम कुछ अगर ग्रॉसली अगर गलत हो रहा है तो उसकी वजह से भी pregnancy me Bleeding हो सकता है। Pregnancy के अलग-अलग ट्राइमेस्टर्स में अलग-अलग कारणों की वजह से Bleeding हो सकता है। जैसे कि First Trimester यानी कि पहले तीन महीनों में ज़्यादातर वजाइनल Bleeding implantation bleeding होता है, जिसका मतलब है कि बच्चा कंसीव तो हो गया है, लेकिन जब वो यूट्रस में जाके अटकता है तब एक ड्रॉप ब्लड का निकलता है, जिसे implantation bleeding के नाम से पहचाना जाता है। लेकिन implantation bleeding एक फिजियोलॉजिक कारण होता है, लेकिन कुछ पैथोलॉजिक कारणों की वजह से भी Bleeding हो सकता है, जैसे कि Miscarriage. Pregnancy पहले ट्राइमेस्टर में मिस होना बहुत ही कॉमनली देखा गया है। अगर पहले तीन महीनों में pregnancy मिस हो जाती है तो इसे Miscarriage कहा जाता है, जिसमें Bleeding देखी जाती है। Miscarriage एग्जैक्टली किन कारणों की वजह से हो सकता है, Miscarriage के सिम्टम्स क्या होते हैं, इन सब के बारे में अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो हमारा Miscarriage वाला वीडियो ज़रूर देखें। आई का आइकन क्लिक करके ही आपको रिलेटेड वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। Ectopic pregnancy एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें pregnancy यूट्रस में अटकने के बगैर कहीं और जाके अटक जाती है। Most commonly pregnancy fallopian tubes में जाके अटक जाती है। इस Ectopic pregnancy को टर्मिनेट करना पड़ता है क्योंकि ये pregnancy माँ के लिए धोखादायक हो सकती है। अगर आपको Ectopic pregnancy के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो हमारा Ectopic pregnancy का वीडियो भी ज़रूर देखें। Molar pregnancy एक रेयर अकरेंस होता है जिसमें एक अबनॉर्मल अंडा फर्टिलाइज हो जाता है। इस Molar pregnancy में भी पहले तीन महीनों में काफ़ी ज़्यादा Bleeding हो जाती है और फिर इस pregnancy को टर्मिनेट करना पड़ता है। दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर में अगर Bleeding हो तो ये ज़्यादातर किसी pathological कारण की वजह से होता है। Incompetent cervix यानी कि अगर सर्विक्स बच्चे को अंदर पकड़ के नहीं रख पा रहा हो, थोड़ा नाजुक हो, तो उसमें से Bleeding हो सकता है। सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में भी Miscarriage हो सकता है। इसे Miscarriage कहने के अलावा इंट्रा यूट्राइन फीटल डेथ के नाम से पहचाना जाता है। Placenta previa एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें प्लेसेंटा यानी कि बच्चे की नाल यूट्रस में चिपकने के बदले सर्विक्स पे जाके चिपक जाती है।
इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो हमारा Placenta previa का वीडियो ज़रूर देखें। Placenta abruption एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें बिना किसी कारण के प्लेसेंटा यूट्रस में से उखड़ने लगता है, जिसकी वजह से भी Bleeding होती है। कभी-कभी प्रीमेच्योर बर्थ को प्रिपेयर करने के लिए यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाते हैं। इन यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस की वजह से Bleeding हो सकती है और प्रीमेच्योर लेबर भी शुरू हो सकता है। एक बहुत ही लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन होती है जिसमें यूट्रस बर्स्ट हो सकता है। यूट्राइन रप्चर की वजह से सिवियर Bleeding होना और माँ और बच्चे दोनों की ज़िंदगी को हानि पहुंचना एक बहुत खतरनाक और हानिकारक सिचुएशन होती है, वो है यूटेराइन रप्चर। यूट्रस अगर रप्चर हो जाए तो उसमें से खून निकल आता है जो वजाइनल Bleeding के तौर पे प्रेजेंट करता है। ये Bleeding काफ़ी तेज़ होता है और अगर यूट्रस रप्चर हो रहा है तो जल्द से जल्द सिजेरियन सेक्शन करवा के बच्चे की डिलीवरी करना और यूट्रस को सील करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन जैसे जैसे pregnancy ख़त्म होती है, डिलीवरी का समय आता है, वैसे हल्का सा वजाइनल Bleeding एक्सपेक्टेड होता है। इस वजाइनल Bleeding को Bloody show के नाम से पहचाना जाता है। ये हल्का पिंकिश या लाइट रेड कलर का होता है। ज़्यादातर ये Bloody show म्यूकस के साथ मिक्स्ड होता है। जब Bloody show आ जाए तब समझ लीजिएगा कि डिलीवरी होने वाली है, अब माँ लेबर में जाने वाली है। Thank you.